नमस्कार, वेलकम टू माय चैनल, मैं हूं मनीषा। दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि मंगला गौरी का व्रत हमें कब शुरू करना चाहिए, मंगला गौरी का व्रत हमें कितने दिनों तक रखना चाहिए। साथ ही हम जानेंगे कि मंगला गौरी की पूजा में हमें किस देवी देवता की पूजा करनी चाहिए और साथ ही दोस्तों मंगला गौरी के व्रत का महत्व भी हम आपको बताएंगे। इस व्रत में हमें क्या फलाहार ग्रहण करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ये सभी महत्वपूर्ण जानकारी आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। और इस वर्ष 2021 में मंगला गौरी का व्रत किन किन तारीखों में रखा जाएगा वो भी हम बताएंगे। तो वीडियो पर आप इन तक बने रहें जिससे संपूर्ण जानकारी आपको प्राप्त हो सके। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें जिससे हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। तो हम बात कर रहे हैं मंगला गौरी व्रत के बारे में। तो जैसे इनके नाम से ही प्रतीत होता है, मंगला गौरी यानी कि मंगल करने वाली माता, माँ गौरी। तो माँ गौरी का जो स्वरूप है वह माता पार्वती का ही एक स्वरूप माना गया है। माँ पार्वती भगवान भोलेनाथ की अर्धांगिनी है। जैसे कि जो है यह व्रत सावन मास में शुरू किया जाता है। सावन मास में हर दिन अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। चाहे आप सावन के सोमवार की बात कर लें या फिर सावन के मंगलवार की बात करें या फिर सावन के प्रदोष की बात हम करते हैं। सावन में पड़ने वाली जो एकादशियां होती हैं, अमावस्या तिथि, यानी कि हर दिन अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। और आपने देखा होगा कि अलग-अलग रूपों में हम भगवान शिव परिवार की ही पूजा करते हैं। तो इसलिए सावन मास में भगवान भोलेनाथ और उनके परिवार का पूजन करने से हमारे सांसारिक दुखों का छुटकारा होता है, यानी कि हमें अपार सुख संपत्ति की प्राप्ति होती है। तो मंगला गौरी का व्रत सावन मास के मंगलवार से शुरू करना चाहिए, प्रथम मंगलवार से। और ये व्रत दो तरीके से किया जाता है। जैसे कि यदि आप सिर्फ सावन मास के मंगलवार का व्रत रखना चाहती हैं तो हर वर्ष, प्रत्येक वर्ष सावन आता है और जितने भी मंगलवार पड़ते हैं, कभी चार पड़ते हैं, कभी पांच पड़ते हैं, तो आप उसको व्रत रखें। और आखिरी मंगलवार को, यानी कि जिस इस महीने जैसे कि चार मंगलवार हमें प्राप्त हो रहे हैं, तो आप चौथे मंगलवार को उद्यापन विधि विधिवत तरीके से करें। आप अपने घर पुरोहित को बुलाएं, ब्राह्मण को बुलाएं और उनके संरक्षण में आप उद्यापन करके व्रत का पूरा लाभ ले सकती हैं। इस तरह से लगातार पांच सावन आपको करना चाहिए। और यदि दूसरे तरीके से भी रखा जाता है कि आप सावन माह से ही शुरू करके लगातार हर महीने पड़ने वाले मंगलवार को मंगला गौरी का व्रत करें और पांच वर्षों के बाद आप विधिवत तरीके से उद्यापन करें। तो ये दो तरीका है, आप चाहे जैसा चाहें वैसा कर सकते हैं। और मंगला गौरी में माता गौरी की पूजा की जाती है तो आप माँ पार्वती की भी प्रतिमा रख सकती हैं, या फिर जैसे कि हम लोग हर पूजा में भगवान गणेश और माता गौरी की प्रतिमा रखते हैं, कोई कोई लोग गोबर से बनाते हैं, कोई हल्दी से बनाते हैं या फिर कोई मिट्टी से बनाते हैं। तुलसा जी की जो मिट्टी होती है उससे भी बनाए जाते हैं। तो उस तरह से भी आप रख के और एक अच्छा सा आसन लगाकर और माता मंगला गौरी का पूजन आप करें। लेकिन इनके पूजा में कुछ खास बातें होती हैं जो कि हमें जरूर ध्यान में रखनी होती है, आगे हम बताएंगे। पहले हम जानते हैं कि इस व्रत में हमें क्या फलाहार ग्रहण करना चाहिए। दोस्तों और भी जो अन्य व्रत होते हैं उसमें भी बहुत सारे लोग हमसे पूछते हैं कि हमें क्या फलाहार ग्रहण करना चाहिए। तो अलग-अलग व्रतों के लिए अलग-अलग फलाहार बताए जाते हैं। तो इस व्रत में आपको नमक का सेवन नहीं करना होता है। जैसे कि ये मंगलवार के दिन रखा जाएगा तो मंगलवार के दिन वैसे भी जब हम हनुमान जी का व्रत रखते हैं तो उसमें भी नमक सेवन नहीं किया जाता है, वर्जित माना जाता है। तो उसी प्रकार से मंगलवार के दिन ये व्रत करेंगे और उस दिन हमें नमक नहीं खाना है। दिन भर हमें जल और फल पे रखना है और संध्या के समय हम कोई जो है फलाहार आप बना के ले सकते हैं, जिसमें कुट्टू सिंघारे की पूरियां ले सकते हैं, आप हलवा बना सकते हैं। यदि आपसे नहीं रहा जाता है तो आप रात्रि के समय यानी कि सूर्यास्त के बाद एक खड़ा अनाज ले सकते हैं, लेकिन मीठा। जैसे कि आप गेहूं खड़ा अनाज माना जाता है तो गेहूं की दलिया, सेवैयां, पूरी, हलवा या फिर हलवा दही, ये सभी चीजें मिला के भी आप ले सकते हैं यदि आपका शरीर स्वस्थ नहीं है तो। और दोस्तों कई लोगों ने ये भी पूछा था कि सावन मास में यदि हम सोमवार का व्रत करते हैं तो मंगला गौरी का व्रत हम कैसे करें। तो दोस्तों सभी लोग एक ही परिवार के हैं, आप एक ही देवता में आस्था, जिसमें आपको ज्यादा आस्था हो आप उन्हीं का व्रत रखें और वह आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे। माता मंगला गौरी का व्रत करने से हमें सांसारिक सुखों की प्राप्ति होती है। जैसे कि आपको पता ही होगा कि माता सीता ने अपने विवाह से पूर्व माता गौरी की आराधना की थी। उसी मान्यता के अनुसार हमें वैवाहिक सुख पाने के लिए माता गौरी की पूजा करनी चाहिए। या फिर आप अविवाहित हैं और आपके विवाह में विलंब हो रही है तो भी आप माता गौरी की ये सावन मास में मंगला गौरी का व्रत उपवास करें, उनका पूजन करें तो आपका विवाह जल्द होने का योग बनता है। और दोस्तों एक बहुत अच्छी बात है मंगला गौरी के व्रत को लेकर कि जैसे कि बहुत सारे लोगों के जन्मांक में जो है मंगल दोष होता है, जिनके कारण विवाह में देरी तो होती ही है, लेकिन बाद में यदि हम ध्यान ना रखें तो हमारा वैवाहिक जीवन भी अच्छा नहीं होता है। यानी कि दाम्पत्य जीवन में बहुत सारी बीमारियां आती हैं। यानी कि जो व्यक्ति मंगल मांगलिक है, अगर सामने वाला व्यक्ति भी मांगलिक नहीं है, यानी कि दोनों मांगलिक वर और वधु नहीं है, तो एक जीवन बहुत ही दुखदाई हो जाता है। तो इस दोष को दूर करने के लिए भी मंगला गौरी का व्रत रखने का विधान बताया गया है। और हम कैसे जाने कि कोई मांगलिक है, तो आप किसी जो है विद्वान आचार्य से इसका विश्लेषण करवा सकते हैं। वैसे पहले खाने में एक, चार, सात और बारहवें खाने में यदि मंगल विराजमान होता है तो मोटे तौर से हम आपको बता रहे हैं, तो ऐसे में मांगलिक दोष लगता है। कहीं-कहीं आंशिक मांगलिक दोष होते हैं, बहुत सारी जो है गूढ़ जानकारियां होती हैं जो कि डिटेल में आप जान सकते हैं। तो इस तरह से मंगल दोष के निवारण के लिए भी मंगला गौरी का व्रत किया जाता है। पुत्र पौत्र प्राप्ति के लिए भी मंगला गौरी का व्रत किया जाता है। तो ये तो हो गई मंगला गौरी व्रत की महत्वता। और दोस्तों पूजन करने की क्या विधि है वो भी हम सूक्ष्म तरीके से आपको बताएंगे, क्योंकि जो विशेष नियम है वो हम पहले ही आपको बता देते हैं। पूजा करने का जो विशेष नियम होता है, सबसे पहले तो आप सावन के प्रथम मंगलवार से ही आप व्रत करने का संकल्प लें, स्नान ध्यान करें और फिर आप अपने पूजा मंदिर के पास ही एक चौकी लगाएं जिसपे आप ऑरेंज कलर का, जैसे कि मंगल जो ग्रह होता है वो नारंगी रंग लिए होता, अग्नि का कलर होता है, तो उसी रंग से मिलता जुलता आप एक वस्त्र बिछाएं। यदि आपके पास नहीं है तो आप लाल वस्त्र भी बिछा सकते हैं और उस पर एक सुंदर सा कलश बनाएं। कलश बनाने की वीडियो मैंने आपको कई बारी दी है, तो आप एक अच्छा सा कलश तैयार करें और उसके बाद गौरी गणेश की स्थापना करें, क्योंकि देखिए भगवान गणेश विघ्न हर्ता है, हमारे सभी विघ्नों को दूर करते हैं, तो आप उनकी स्थापना करें, उनके साथ में माता गौरी की भी स्थापना करें। यदि आपके पास चित्र है तो आप उन्हें ले सकते हैं, या फिर आप नारियल में ही माता गौरी को विराजमान कर सकते हैं। माता गौरी को नारियल पे कैसे विराजमान करते हैं, कैसे उनकी प्रतिमा तैयार करते हैं, इसकी वीडियो मैंने आपको पहले से दी है, उसका एक चित्र मैं आपको यहाँ पर दिखा देती हूँ, बहुत ही सुंदर लगता है दोस्तों। तो इस तरह से आप तैयार करें और फिर व्रत का संकल्प लें। यदि आप सिर्फ सावन सावन का रहना चाहती हैं तो आप सावन का जो है संकल्प लें, या फिर आप पांच वर्षों तक रखना चाहती हैं लगातार तो उसका भी आप संकल्प लें। उसके बाद आप जो है माता मंगला गौरी की विधिवत षोडशोपचार विधि से पूजन करें। दोस्तों इस व्रत में सभी चीजें सोलह सोलह बार की जाती हैं, यानी कि हम माता गौरी को सोलह बार स्नान कराते हैं, सोलह बारी धूप दीप दिखाते हैं, सोलह माला फूल चढ़ाते हैं, या फिर फूल ही हो तो सोलह फूलों से ही उनका पूजन किया जाता है। जैसे कि माता महालक्ष्मी का पूजन किया जाता है, जो कि मैंने आपको विधिवत वीडियो भी दी है उसकी, कि सभी चीजें सोलह सोलह कैसे होती हैं। श्रृंगार की चीजें जरूर चढ़ाई जाती हैं, वो भी हम सोलह चूड़ियां, सोलह बिंदी, सोलह जो है आलता, इस तरह से चढ़ाते हैं। तो बहुत सारे लोगों का प्रश्न होता है कि क्या हमें प्रत्येक मंगलवार इस तरह से करना चाहिए। यदि आपके पास इतना धन है तो आप प्रत्येक मंगलवार को करें। यदि आपके पास जो है इतना धन और इतना अभी जो है आप नहीं कर सकते हैं तो आप उद्यापन के समय सभी चीजें सोलह सोलह की संख्या में चढ़ाएं। लेकिन जब आप अभी पूजन कर रहे हैं तो आप सोलह बारी जल घुमाएं, सोलह बारी आप जो है उनका जो है पूजन करें, आप उन्हें हल्दी कुमकुम लगाएं। उसके बाद जो आपके पास एक ही फूल है उस फूल को सोलह बारी इस तरह से अर्पित करें, ठीक है। तो इस तरह से भी करें आप। जैसे कि आपके पास अभी उतना धन और साधन नहीं है तो भी आप सोलह सोलह की संख्या आप अपने मन में गिनती करते हुए इस तरह कर सकते हैं। सोलह दीपों से उनकी आरती की जाती है। जैसे बहुत सारे लोग पूछते हैं क्या हम सोलह बार आरती करें? सोलह बार आरती करने का नहीं विधान होता दोस्तों, सोलह दीपों से आरती की जाती है। उसके लिए आप अगर विशेष आपको जो है उसका लाभ लेना है तो आटे का दीपक बनाएं, आटे का दीपक बनाएं, उसके बाद आप उनकी आरती करें। आप चौमुखी दीपक भी बना सकते हैं और एक मुखी दीपक भी बना सकते हैं, जैसे आपको जो है आपकी इच्छा हो उस तरह से बनाएं, लेकिन दीपकों की संख्या सोलह होनी चाहिए। जो हम भोग प्रसाद लगाते हैं वह भी सोलह बारी आपको लगाना चाहिए। आप क्षमा सोलह बारी मांगे और जो मंगला गौरी व्रत कथा होती है उसे भी आपको पढ़ना चाहिए और क्षमा मांगनी चाहिए। फिर आप मंगला गौरी की आरती करें। ये पुस्तक में लिखा होता है, आप सभी चीजें जान सकते हैं और इस तरह से विधिवत तरीके से पूजन कर सकते हैं। और जब आपको उद्यापन करना हो तो आप अपने घर पुरोहित ब्राह्मण को बुलाएं और विधिवत तरीके से पूजन कराएं। इस उद्यापन विधि में सोलह सुहागिन स्त्रियों को भोजन कराते हैं और उसके बाद उन्हें कुछ दक्षिणा, फल, मिठाइयाँ और श्रृंगार की चीजें उन्हें दान में दी जाती हैं, जैसे कि माता महालक्ष्मी के पूजन में किया जाता है। तो इस तरह से आप माता मंगला गौरी की पूजन करें और उनके आशीर्वाद को प्राप्त करें। तो दोस्तों ये थी जानकारी कि हम मंगला गौरी का व्रत कैसे करें और उनकी उद्यापन विधि की सूक्ष्म जानकारी मैंने आपको दी है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। माता मंगला गौरी की कृपा आप सभी पर बनी रहे, ऐसी मेरी शुभकामना है। जय माता दी।